लखनऊ में इन दिनों कालाकांकर कॉलोनी चर्चाओं का विषय बनी हुई है। यहां कई घरों के बाहर लोगों ने मकान बिकाऊ है के पोस्टर लगाए हुए हैं। दरअसल जिन लोगों ने अपने घरों पर ये पोस्टर लगाए हैं वो अवैध रूप से यहां रहने वाले अराजक तत्वों से परेशान हैं। बता दें कि महानगर थाना क्षेत्र के पौष इलाके की कालाकांकर कॉलोनी के पीछे नाला है। इस नाले पर अतिक्रमण करके करीब सवा सौ लोगों ने पक्के मकान बना लिए हैं। वहीं लोगों का कहना है कि धीरे धीरे बस्ती के लोगों ने कॉलोनी की सड़क पर भी कब्जा शुरू कर दिया है। वो शाम होते ही सड़कों और चौराहों पर घूमते रहते हैं। इतना ही नहीं, बस्ती के आवारा लड़के झुंड बनाकर खड़े हो जाते हैं और आने जाने वाली लड़कियों और महिलाओं को छेड़ते हैं। उन्हें देखकर अश्लील इशारे करते हैं। अगर कोई विरोध करता है तो वो बड़ी संख्या में आते हैं और यहाँ हंगामा करते हैं। अराजकता के चलते कॉलोनी के लोग दहशत में हैं। लोगों की दबंगई से माहौल इतना गर्म हो गया है कि अब यहाँ रहना सुरक्षित नहीं है।
इसके पीछे हमारा एक दुख भरी कहानी है, इसको समझ लीजिए इस तरह से कि इस कॉलोनी में इक्यावन घर हैं, जिसमें से पचास घर ऑक्यूपाइड हैं और कुल आबादी हमारी लगभग एक सौ पचास के आसपास बनती है। औसतन दो तीन लोग सब में रहते हैं। व्यस्त और बुजुर्ग लोग हैं, वृद्ध लोग हैं, काम से लगे लोग हैं। और इसके विपरीत हमारी कॉलोनी के पीछे एक नाला बहता है जो पुलिस लाइन से बीरबल साहनी मार्ग तक जाता है, जिसकी लंबाई लगभग आठ सौ पचास मीटर है। और इस नाले को नगर निगम के सहयोग से, नगर निगम की लापरवाही से कह लीजिए, इसको पाट के कब्जा करके अवैध रूप से दो मंजिले मकान वगैरह बना लिए गए हैं। और इन अवैध निवासियों ने अपना रास्ता इस कॉलोनी के रास्ते को ही बना लिया है। तो इनकी वजह से हमारी कॉलोनी में सदैव अव्यवस्था रहती है, अराजकता रहती है। धीरे धीरे ये हो गया है कि इनके लड़के, इनके साथ के दोस्त, आवारा लड़के हमारी कॉलोनी की महिलाओं, बच्चियों, इन सब के साथ छेड़छाड़, उनके साथ दुर्व्यवहार, गाली गलौज, मारपीट तक करते हैं। इनसे बचने के लिए हमने कॉलोनी पे गेट लगाया तो उस गार्ड को मारपीट देते हैं, भगा देते हैं। कोई भी गार्ड यहाँ नौकरी करने को तैयार नहीं होता है।
वहीं कालाकांकर कॉलोनी निवासी कैलाश देवी सिंह, जो कि लखनऊ विश्वविद्यालय की प्रोफेसर हैं, वो बताती हैं कि लोग अपने घर के बाहर भी नहीं निकल सकते क्योंकि मलिन बस्ती के लोग गाड़ियां बहुत तेज चलाते हैं। कई बार मना करने पर गाली गलौज पर उतारू हो जाते हैं।
समस्याएं इस कॉलोनी की बहुत हैं बेटा, और इधर कम से कम पाँच छः साल से अति हो गई है, इसको कहते हैं अतिशयोक्ति हो गई है, मतलब अब सहन शक्ति से बाहर हो गई है। कारण उसका ये है कि हम लोग सीनियर सिटीजन ज़्यादा हैं, सबके बच्चे बाहर हैं, हर घर में एक दो लोग रहते हैं। हम लोग, हमारे हस्बैंड यहाँ टहलते थे छड़ी लेके, मोटरसाइकिल इतनी तेज़ से लेके आते थे लगता ऊपर चढ़ा देंगे। जब वो टोकते थे तो गाली देते थे, तो इसलिए उन्होंने टहलना बंद कर दिया। और हम लोग पहले कॉलोनी में टहलते थे, शाम सुबह अब आपस में लोग मिलते थे, हम नहीं निकल सकते क्योंकि यहाँ हर शाम को बीस पच्चीस लड़के इतने से लेके और बीस पच्चीस साल के खड़े रहते हैं, कहने पे हटते नहीं। हम लोग बगल से निकल जाएं लेकिन वो नहीं हटेंगे, और उसके बाद अगर उनसे कुछ कहो तो सब लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं।
वहीं बस्ती के लोगों से जब बात की गई तो उनका साफ कहना है कि कॉलोनी के लोग गलत बयानबाजी कर रहे हैं।
ये तो ये तो गलत आरोप वो लोग लगा रहे हैं, लेकिन हम लोगों को नाले पे रहना अच्छा नहीं लग रहा है। अगर कहीं से वो आवास दे दें और सरकार की इतनी योजनाएं चल रही हैं, अभी तो मिला नहीं, अगर मिल जाए तो हम लोग सब कोई चले जाएंगे यहाँ हंसी खुशी से। हमें क्या दिक्कत है, हमें कोई दिक्कत नहीं है।
कब से आप लोग यहाँ रह रहे हैं?
यहाँ हो गया पचास साल लगभग।
हम्म, करीब इस कॉलोनी में ये जो नाले पे लोग रह रहे हैं, कितने लोग रह रहे हैं यहाँ पर?
यहाँ करीब रह रहे हैं एक सौ पैंतीस मकान हैं।
हम्म।
हालांकि कालाकांकर कॉलोनी के लोगों ने इस मामले की शिकायत पुलिस प्रशासन व नगर निगम से लेकर आई जी आर एस पोर्टल पर भी की, लेकिन बेनतीजा रही। ऐसे में लोगों का कहना है कि अब मकान बेचने के अलावा उनके पास कोई रास्ता नहीं बचा है, जिसके चलते उन्होंने घरों के बाहर मकान बिकाऊ के पोस्टर चस्पा किए हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए लखनऊ से अनिल सैनी की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।